OMG 2 ban, क्या सचमुच ओ माई गॉड 2 बैन हो गई है? और अगर हाँ तो क्यों? अभी तो इस फिल्म का ट्रेलर भी नहीं आया है, लेकिन सेंसर बोर्ड ने इसे बैन कर दिया है। हाय, मैं हूं गौरव और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा फ्राइडे स्पेशल शो सिनेमा की बात। अगले कुछ ही दिनों में एक फिल्म आने वाली है OMG 2। Film का टीजर भी रिलीज हो चुका है, जिसके बारे में हम सिनेमा की बात के पिछले एपिसोड में चर्चा भी कर चुके हैं। लेकिन फिल्म का ट्रेलर आने से पहले ही फिल्म को CBFC यानी central board of film certification ने बैन कर दिया। नहीं, ये बात झूठ है, अफवाह है। CBFC यानी सेंसर बोर्ड ने इस फिल्म को बैन नहीं किया है, बल्कि इसे सर्टिफिकेट देने से इनकार कर दिया है और कहा है कि जब तक Review कमेटी इस फिल्म को अच्छे से रिव्यू नहीं कर लेती तब तक फिल्म को सेंसर बोर्ड का सर्टिफिकेट नहीं मिल सकता। आपको बता दें कि भारत में कोई भी फिल्म थिएटर्स में तब तक रिलीज नहीं हो सकती जब तक कि सेंसर बोर्ड उस फिल्म को प्रमाण पत्र नहीं देता। ये सर्टिफिकेट चार प्रकार का होता है, यू, यू ए, ए और एस। अब सबसे पहले जानते हैं कि ये सर्टिफिकेट क्या होते हैं और किन फिल्मों को कौन सा सर्टिफिकेट दिया जाता है। सबसे पहले यू सर्टिफिकेट की बात करते हैं। ये सर्टिफिकेट उन फिल्मों को दिया जाता है जिन्हें सार्वजनिक स्तर पर परिवार के साथ बैठकर देखा जा सकता है। इसे किसी भी उम्र का कोई भी बच्चा, बूढ़ा या जवान देख सकता है। इन फिल्मों में शिक्षा, परिवार, नाटक, रोमांस, साईफाई, एक्शन इत्यादि जैसे सार्वभौमिक विषय शामिल हो सकते हैं। यूए सर्टिफिकेट उन फिल्मों को दिया जाता है जिन फिल्मों में मध्यम से तीव्र हिंसा, मध्यम यौन दृश्य, डरावने दृश्य या फिर मौन अपमानजनक भाषा होती है। यूए प्रमाणन वाली फिल्मों को 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चे अपने माता-पिता के मार्गदर्शन में देख सकते हैं। अब बात करते हैं ए सर्टिफिकेट की। ये सर्टिफिकेट प्राप्त फिल्में केवल वयस्कों यानी 18 वर्ष से अधिक आयु वाले लोगों के लिए ही होती हैं। इन फिल्मों में हिंसा स्पष्ट रूप से होती है, मजबूत यौन दृश्य होते हैं, अपमानजनक भाषा भी हो सकती है, लेकिन ऐसे शब्द जो महिलाओं या किसी सामाजिक समूह और नग्नता का अपमान करते हों, ऐसी फिल्मों को इस सर्टिफिकेट की अनुमति नहीं मिलती। अब बात करते हैं अंतिम सर्टिफिकेट एस सर्टिफिकेट की। एस सर्टिफिकेट उन सिर्फ उन फिल्मों को दिया जाता है जिन्हें पब्लिकली नहीं दिखाया जाता। ये फिल्में सिर्फ किसी विशेष क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए होती हैं, जैसे इंजीनियर, डॉक्टर या फिर वैज्ञानिक। खैर, अब लौट कर आते हैं OMG 2 पर कि आखिर इस फिल्म को सेंसर बोर्ड ने स्वीकृत क्यों नहीं किया। दरअसल यह फिल्म एक ऐसे विषय पर है जिस पर भारत में कई बार बात हुई, लेकिन वह लागू नहीं किया जा, जा सका। यह फिल्म है सेक्स एजुकेशन पर। सेक्स एजुकेशन भारत में क्यों ज़रूरी है, यह फिल्म इस विषय पर आपको जागरूक करती है।
भारत में सेक्स एक ऐसा विषय है जिस पर अक्सर आपत्ति जताई जाती है, क्योंकि इस पर बातचीत करना अपमानजनक और अनैतिक माना जाता है, खासकर समाज के बुजुर्गों के साथ। यहाँ तक कि अपनी कामुकता और यौन रुझान के बारे में व्यक्त करने को भी अश्लीलता और शर्मनाकता का टैग दे दिया जाता है। सिर्फ इसलिए कि जीवित रहने के लिए सेक्स आवश्यक नहीं है, इसका मतलब यह नहीं है कि इसे नज़रअंदाज कर दिया जाना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति का मनोबल एक जैसा नहीं होता, मनोवृत्तियां भी एक जैसी नहीं होती। इंसान अपनी भूख मिटाने के लिए चोरी भी कर सकता है। अत्यधिक दमन से कष्टदायक परेशानियां पैदा हो सकती हैं, जिसका न केवल व्यक्ति बल्कि पूरे समाज पर भयानक रूप से प्रभाव पड़ सकता है। भारत में यौन स्वास्थ्य और स्वतंत्रता के बारे में जानकारी की कमी अशिक्षित लोगों के लिए एसटीडी यानी यौन संचारित रोग का एक बड़ा खतरा है। इसके अलावा चूंकि माता-पिता इस विषय पर बातचीत करने से बचते हैं, इसलिए युवा वयस्क अलग-अलग स्रोतों से जानकारी प्राप्त करने के लिए नए-नए तरीकों की तलाश करते हैं। जब वे इंटरनेट और सोशल मीडिया के माध्यम से अपने उत्तर पाने की कोशिश करते हैं तो उनकी जिज्ञासा हानिकारक साबित होती है, क्योंकि ऑनलाइन सामग्री में बड़े भ्रामक तथ्य भी शामिल हो सकते हैं जो उनकी उत्तेजना को बढ़ाता है और वे बजाय सेक्स एजुकेशन के पोर्नोग्राफी की तरफ चले जाते हैं और यौन अपराध बढ़ते हैं। भारत में आए दिन होने वाले यौन अपराध, यौन शोषण, रेप जैसे कुकृत्यों के बढ़ने का एक बड़ा कारण यौन शिक्षा का न होना भी है। बच्चों को गुड टच और बैड टच के बारे में जानकारी का न होना है। भारत इस समय जनसंख्या में चीन को पीछे छोड़कर पहले स्थान पर पहुंच गया है। ऐसे में क्या आपको नहीं लगता कि हमें यौन शिक्षा यानी सेक्स एजुकेशन होना ज़रूरी है, जबकि 2007 में यौन शिक्षा को राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा एक अलग विषय के रूप में पाठ्यक्रम में पेश भी किया गया था। हालांकि गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गोवा जैसे राज्यों में यौन शिक्षा का व्यापक रूप से विरोध भी किया गया और इसे हटा दिया गया। मई 2007 में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस के दीनानाथ बत्रा की सलाह पर यौन शिक्षा को पाठ्यक्रम से हटा दिया। न केवल माता-पिता बल्कि शिक्षकों ने भी इसकी शुरुआत का विरोध किया था, क्योंकि वे इसे बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा कंडोम की बिक्री को बढ़ावा देने का एक उत्तेजक तरीका मानते थे और उन्हें यह भी डर था कि इससे निर्दोष छात्रों की जिज्ञासा बढ़ेगी। यहाँ तक कि एचआईवी, एड्स और एसटीडी के बारे में बात करना भी गंदा और शर्मनाक माना जाता है। फिलहाल इस विषय पर फिर कभी डिटेल में बात करेंगे। यदि आप चाहते हैं कि इस विषय पर हम खबरदार शो का विश्लेषण एपिसोड बनाएं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं OMG 2 की, तो हमारा मानना तो यही है कि जब तक फिल्म का ट्रेलर नहीं देख लें तब तक हम ये निर्णय नहीं ले सकते कि फिल्म को बैन किया जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि टीजर में ऐसा कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। खैर, बात तो यह भी सही है कि हम समाज को यह सोचने के लिए छोड़ दें कि उनकी भावनाएं आहत होंगी या नहीं, या फिर ये फिल्म समाज को अच्छा मैसेज देगी या बुरा, ऐसा भी तो नहीं छोड़ सकते। अब आप ही बताइए कि हमें क्या करना चाहिए और फिल्म के साथ क्या होना चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। शुक्रिया।